आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन कह रहा है कि the tyres of vehicles get heated after they move on the road, right? जो व्हीकल्स के टायर होते हैं जब वो रोड पे मूव करते हैं तो कुछ टाइम के बाद वो हीट हो जाते हैं। हमसे पूछा है इसका रीज़न क्या है, राइट? तो हम एक नॉर्मल कंडीशन बनाते हैं। लेट अस अज्यूम ये हमारी कार है, ओके, ये एक नॉर्मल सी कार है हमारे पास, ये इसके दो टायर्स हैं, राइट, और ये हमारा ग्राउंड है। होता क्या है, जब कार मूव करती है, यानी जब टायर्स रोटेट करते हैं, कार को मूव करती है, तो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट में आता है। FRICTION क्या होती है? FRICTION एक टाइप की फोर्स होती है जो कि दो सरफेसेस के बीच के रिलेटिव मोशन को अपोज करती है, राइट? जिससे दो सरफेसेस हैं उनके बीच का जो रिलेटिव मोशन है उसको रोकने की कोशिश करती है कौन? FRICTION। तो अगर हम इस डायग्राम को ध्यान से देखें किसी टायर के लिए, तो ये टायर है, ये सरफेस है। अगर ये tyre let us assume forward direction में रोल कर रहा है, तो इस पॉइंट की बात करें तो ये पॉइंट टायर का तो पीछे जाना चाह रहा है, राइट, और ग्राउंड तो स्टेशनरी है। तो FRICTION क्या चाहेगा? FRICTION चाहेगा कि ये पॉइंट इधर ना जाए, तो इसको अपोज करने के लिए FRICTION कहाँ लगेगा? अपोजिट डायरेक्शन में, राइट। अब क्योंकि कंटिन्यूसली ये FRICTION लगता रहता है, उसकी वजह से हीटिंग हो जाती है, जिसकी वजह से ये टायर्स जो हैं टाइम के साथ गर्म हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हुआ? टायर्स क्यों गर्म होते हैं? वो गर्म होते हैं because of the FRICTION between the tyres and the road, option C.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।